तो आज की सीरीज का पहला प्रिष्ण आपकी स्क्रीन पर आ रहा है सो समझ के आंसर दीजेगा ए रहा आपकी स्क्रीन पर पहला प्रिष्ण निमलिकित सेल तंत्रों में से कौन भारत के कोला निचियों या डिपॉजिट्स का प्रिमुक स्रोथ है कुल मिला के पूछी जाने वाली बात यह है कि इन चार सैलों में से वाए कौन सा सैल तंत्र है जहां से भारत को कोईला की प्राप्ति होती है अगर हम कोईला की बात करते हैं तो कोईला को हम इधन खनिच के अंतरगत रखते हैं कोईला को हम किस के अंतरगत रखते हैं इधन खनिच के अंतरगत रखते हैं और कोईला को बलेक गोल्ड के नाम से भी जाना जाता है इसका उपयोग मुक्रूप से लोह इसपात उद्धोग या अनद्धोगों में किया जाता है अगर कोईले की बात करें तो कोईला चार प्रकार का होता है कोईला कितने प्रकार का होता है चार प्रकार का कोईला होता है जिसमें सबसे अच्छा कोईला एंतरासाइड होता है एंतरासाइड कोईला सबसे अच्छा होता है और उसी कोईले को सबसे अच्छा कोईला मना जाता है जिसमें कारवन की मात्रा अधिक पाई जाती है अगर हम एंत्रासाइड की बात करते हैं तो एंत्रासाइड में लगबग 80 से 95 प्रतिसत कारवन की मात्रा पाई जाती है और जिस कोईले में कारवन की मात्रा जिस कोईले में कारवन की मात्रा अधिक होगी मतलब यदी कारवन की मातरा देखे तो कोईला अच्छे प्रकार से जलेगा और यदी कारवन की मातरा कम होगी तो कोईला अच्छे प्रकार से नहीं जलेगा भारत में जितना भी कोईला है या भारत के साथ साथ जहां पर भी जितना भी मातरा में कोईला पाए जा रहा है वह किन सैलों से प्राप्त होता है तो अगर हम आपको पृत्वी का अथियास समझाने की कोशिस करें तो पहले हमारी पृत्वी को एक नाम दे दिया जाता था और नाम दिया गया था पैंजिया और इस पैंजिया के बीचो बीच में पैंजिया के बीचो बीच में एक सागर है और यहां पर जो सागर है इस सागर का नाम है टैथी सागर कौन से सागर है टैथी सागर के ऊपर वाले भाग को अंगारा लेंड नाम दे दिया गया अंगारा लेंड और नीचे वाले भाग को एक नाम दे दिया गय नीचे वाले भाग को नाम दे दिया गया गोंडवाना लेंड तो ऐसे महादीप जो गोंडवाना लेंड में हैं निश्चेतोर से वहां पर कोईले के निच्छेप या कोईले के निच्छाय अधिक मात्रा में पाय जाते हैं और गोंडवाना किर्म के या गोंडवाना भाग मे जो भी देश पढ़ गए उनमें जिन चट्टानों का विकास हुआ उनी चट्टानों को गोर्णवाना लेंड की चट्टान कहा गया तो गोर्णवाना लेंड यानि अगर आप पिर्थिवी पे बात करें सातों महाधीपों को एक दूसरे से जोड़ दें तो जो टैतिस सागर क नीचे वाले छेट्रों होते हैं जैसे हमारा भारत देश हो गया, अफरीका महाधीप हो गया, औस्ट्रेलिया हो गया, तो यहां पर कोईला छेट्रों की अधिकता पाइ जाएगी, ठीक ना, तो गोर्णवाना क्रिम की चट्टानों से कोईले की सरवाधिक मात्रा में प्रा सही आंसर हो जाएगा गोनमानलेंड की चट्टान ठीक ना उसके बाद अगर हम बात करते हैं धारवार क्रिम की चट्टान की जो धारवार क्रिम की चट्टान है आपकी धारवार क्रिम की चट्टान है धात्वे खनिजों के लिए जाने जाती हैं किस खनिज के लिए जाने जा और अपरदन की पिर्किरिया हुई तो उन से जिन चटानों का निर्माड हुआ उन चटानों का नाम है कुडपा किरिम की चटान तो कुडपा किरिम की चटान भी धात्वे खनिजों के लिए जानी जाती है उसके बाद अगर हम बात करते हैं बिंधियन तंग्र तो बिंधियन क्रिम की चटाने भारत में बिंद्यांचल परवती छित में पाएं जाती हैं और साथी साथ अरावली परवती छित में पाएं जाती हैं तो बिंद्यान क्रिम की चटाने जो हैं वो आधात्वे खनिजों के लिए जानी जाती हैं किस खनिज के लिए जाती हैं आधात्वे खनि अब देखीगा गर हम आप्षन के आधार पर देखें तो धारबाण और कुडपा चटान धात्विक खनिच के लिए हो गई गोडवाना करिम के चटान कोईला या कोईला के साथ साथ हम इधन खनिच भी कह सकते हैं इधन खनिच के लिए हो गई और जो आपकी बिंधन करिम की के चटाने हैं वह किस खनिच के लिए जाने जाती है वह आधात्त्वी खनिच के लिए जाती है ठिक ना किलियर है तो ए रहा आपकी स्क्रीन पर पहला पृषन उसके बाद पहला प्रिष्ण स्वाज में आ गया तो दूसरे प्रिष्ण का आराम से आप आंसर दे सकते हैं और देखिएगा मैं फिर से आपको बता देना चाहता हूँ जो लोग अभी जोइन किये हैं मैं पूरे भुगोल का आपको प्रिष्ण नहीं करा रहा हूँ मैं उन्हीं प्रिष्णों पर बात आज कर रहा हूँ आपसे जो हमने अपने PCS Prelims के बैच में पढ़ा दिये हैं मुख रूप से आर्थिक भुगोल तो हमने जैसा कि कहा था कि हमारी कतनी और करनी में कोई अंतर नहीं है जो प्रॉमिस रवी सनने जो प्रॉमिस आलोग सनने या अन्य सदस्तों ने जो आपसे प्रॉमिस किये थे उन्हीं प्रॉमिसों को पूरा किया जा रहा है हमने आपसे promise से किया था कि जैसे ही आपका कोई topic पूरा हो जाएगा उस topic से सम्मंदित हम लोग प्रिश्ण कराएंगे मैंने आर्थिक Google समाप्त कर दिया है PCS Prelims वाले बैच में और उसी से सम्मंदित माहत्पूर्ण प्रिश्ण कराए जा रहा है मेरे बाद अन टीचर आते जाएंगे जैसे जैसे portion उनके खतम होते जाएंगे बैसे बैसे आपको अभ्यात प्रिश्ण कराते जाएंगे तो ठीक ना आईएगा जुड़िये हमारे साथ और एक अच्छे और बहतरीन तरीके साथ PCS के साथ साथ अन जितने परिक्षा है नीचे स्क्रॉलिंग में नंबर चल रहे हैं हमारे याँ जितने भी परिक्षा है आप उन पर कॉल करके पूँ सकते हैं डिटेल ले सकते हैं चाए वो बीई हो चाए सुपरटेट हो चाए PCS प्री बैच हो तो बिंध्यन कर्म से तो प्राप्त नहीं होता है धारवार कर्म से भी नहीं होता है टरसरी कर्म की चटानों से भी प्राप्त नहीं होता है तो एक आंसर बच रह गया हमारा कौन सा तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा गोर्णवाना लेंड तो गुर्णवाना लेंड की चटानों से भारत में लग बग 90% सेदिक कोईला की प्राप्ती होती है ठीक ना चलिए उसके बाद आते हैं पृष्ण नमर तीन पर पृष्ण नमर तीन भारत के सेल समुह मैंसे गुर्णवाना सेलों को सबसे मात्पूर मानने के लिए निमलिकरत मैंसे कौन सा तर्ग उपयुक्त है ठीक ना यह आईएस की परिक्षा में पूछा गया पृष्ण है आप प्रीवियस एर के अगर कुश्चन पेपर देखेंगे तो यह पृष्ण पूछा गया है मैंने पहली कुश्चन में ब्याख्या कर दी और उस पहली कुश्चन में ब्याख्या करने से आप 4-5 इस सेरीज के 4-5 पृष्ण आराम से कर सकते है चलिएगा तो पहला कह रहा है इनमें भारत का 90% से दिखक चूना पत्थर भंडार पाय जाता है बिल्कुल सही बात कुशन नमर स्वरी ऑप्शन तीसरा कह रहा है इनमें 90% से अधिक उपजाओ काली का पास मिर्दाया फैली हुई है पाएं जाती है ए भी बात गलत इस अंदर में उपर दिये गए तरकों में से कोई भी तरक उपयोग तो नहीं है ए भी बात गलत ये वाला तरक बिल्कुल सही है तो इसका सही अंसर हो जाएगा ऑप्शन भी के इनमें भारत का 90% से अधिक क्या पाए जाता है कि चट्टानों से गोर्ण माना सेल क्रम से या गोर्ण माना सेल चट्टानों से ठीक ना चलिए पिश नमर तीन के बाद आते हैं पिश नमर चा चेतर पूंचा जा रहा है कोईला चेतर अबस्तित है कोऊरवा कोईला चेतर अबस्तित है कहां णासे अखराए और आप से पूंच्लिया जाता है और बार-बार धवर धनबाद कहा पर है तो धनवाद जो है वो कहां पर है धनवाद आपका जारखंड में है बैसी पूछा जारा कोरवा कोरवा कहां पर है तो कोरवा की अगर बात करते हैं तो कोरवा 36 गड़ में है महा नदी एक नदी है महा नदी 36 गण से निकलती है कहां से निकलती है 36 गण और 36 गण के बाद ओरीसा से प्रवाहित होते हुए ये बंगाल की खाड़ी में गिरती है कहां गिरती है बंगाल की खाड़ी में और इसी महा नदी से एक नदी आकर मिलती है और महा नदी से जो नदी आकर मिलती है इस नदी का नाम है हस्दो महा नदी से कौन सी नदी आकर मिलती है तो हस्दो नदी आकर मिलती है और इसी हस्दो नदी के किनारे एक सहर है जिसका नाम है कोरवा 36 गड़ में जो की कोईला के लिए जाना जाता है किस के लिए जाना जाता है कोईला के लिए आपको पिश नियाद रखना होगा कोईला कहां पर अवस्तित है तो 36 गड़ में अवस्तित कहां पर 36 गड़ में ठीक ना चलेगा पिश नमबर चार के बाद पिश नमबर पांच सू वोने PCS Prelims 2019 के परिच्छा जो 15 दिसंबर को आयजित की गई थी लोग से बायोग के द्वारा जिसने भी ये परिच्छा दी होगी उसको याद होगा इसी परकार का पिष्ण पूछा गया था और इसी परकार के पिष्ण जो भी बैच सदस हैं ऑनलाइन बैच के वो बता सकते मिलाने हैं और ये नीचे सीरी दी गई है देखीगा ऐसे जब भी आपके सामने ऐसे पिष्ण आएंगे आप सबसे पहले मिलान कीजिएगा हो सकता है कि आपको एक ही तुम मिलाना आ रहे हो तो जो मिलाना आ रहा हो जिस पर आपको भरोसा हो कि यह सटीक है एक दम ठीक ना ये निश्यत है सबसे पहले उसी को मिलाइए चलिए अगर हम दामोतर घाटी की बात करें या सोन घाटी की बात करें तो सोन घाटी सोन नदी की घाटी है और सोन नदी जो है वो कहां से निकलती है सोन नदी अमरकंटक पठार से निकलती है और मद्परदेश से होते हुए ब महात्पूर जगए सिंगरैनी और सिंगरैनी कोला भंडार के लिए जानी जाती है तो सोन नदी घाटी का संबंद किसे हो गया सिंगरैनी से हो गया किसे हो गया सिंगरैनी महानदी की बात करें तो महानदी 36 गड़ और उडिशा महानदी की बात करते हैं तो 36 गण उरिसा से उती उबहती है उरिसा में एक बड़ा महात्पूर्ण इस्थान है तलचर और तलचर जो है वो कोईला के लिए ही जाना जाता है तो महानदी का संबन्द किस से हो गया तलचर मा लिजेगा हमें यही दो मालूम है तो इनी के आधार पर सबसे पहले हम कुश्चन मिलाना सीखते हैं हम आपको बता रहें किस परकार से इस परकार के कुश्चन किये जाएगे तो B का D कह रहा है तो चलिए B का D B का मतलब चौथा, B का चौथा तो B का, sorry, B का चौथा तो इसमें कोई है यह नहीं B का चौथा, सो नदी, सो नदी का सम्मंद B का चौथा इसमें नहीं दिया जा रहा है, चलिए, कोई बात नहीं अंगला देखते हैं, महा नदी, महा नदी का D का पहला D का पहला, D का पहला मतलब A होना चाहिए और इस साबसे B का तीसरा होना चाहिए, चलिए मा लिजीगा हमें यही एक मिल गया यही मिल गया हला में B का चौथा ही होना चाहिए और जो दामोदर है दामोदर घाटी का समन्द बराकर से है तो A का दूसरा हमें A का दूसरा भी मिल गया D का तीसरा भी मिल गया अब यहाँ पर सिंग्रैनी और सिंग्रैली में कई बार अंतर हो जाता है तो इसका सही आंसर हो गया दो तीन चार एक दामोतर घाटी का बराकर से सोन घाटी का इसमें सिंगरैनी सिंगरैनी दिया गया है और गोदाबरी घाटी का किस से हो जाएगा गोदाबरी घाटी का सिंगरैनी से हो जाएगा और सोन घाटी का उमरिया से हो जाएगा तो इस प्रकार से ए ओप्सन इसका क्य लगे जिस पर हमें विश्वास हो कि यह 100% होगा तो उसी को सबसे पहले आप मिलान कीजिएगा ठीक ना चलिएगा पिश नमबर 5 के बाद बढ़ते हैं पिश नमबर 6 पर कथन और कारण दिए जा रहे हैं आपको कथन और कारण लिगनाइट निकरिष्ट कोटी का कोईला होता है देखेगा अगर हम कोईले की बात करते हैं तो कोईला जो है वो कोईला चार प्रकार का होता देखेगा यह हमारे दौनों बैचों में एडविशन की प्रक्रिया है अगर आप पीश प्री कमेंस में एडविशन लेना चाहते हैं तो 9918000454 नमबर पर आपको वर्टसप के द्वारा मैसेज करना होगा इंटरी PCS pre comments match और अधि आपके वो pre match जोईन करना चाहेते हैं PCS pre तो आपको 91700509670 इस नंबर पर PCS pre इंटरी लिखकर आपको send करना होगा ठीक ना चलेगा तो हम कोईला को पढ़ रहेते हैं कोईले की अगर बात करें तो कोईला चार प्रकार का होता है जैसा कि हमने आपको बताया था सबसे अच्छा कोईला जो होता है वो anthropocide को माना गया है anthropocide के बाद कौँसा होता है तो bitumens उसके बाद lignite lignite और lignite के बाद सबसे घटिया किसम का होता है वो peat होता है तो anthracite, bitumins, legnite और PIT अब ठीक ना, यह चार परकार का होता है जैसे जैसे यहां से यहां की और बढ़ते जाएंगे इसमें जो होगा وہ koila की मातरा में क्या आती जाएगी koila की मातरा में क्या आती जाती है? कम या आती जाती है और एंत्रासाइट की अगर बात करते हैं तो एंत्रासाइट में लगबग 80-95% कोयला होता है बिटुमिन्स की बात करें तो बिटुमिन्स में लगबग 70-85% होता है लिगनाइट की बात करें तो लिगनाइट में लगबग 40-50% या 55% होता है और पीट की बात करें तो पीट में लगबग लगव 25 से 30% होता है कहां से कहां होता है 25 से 30% पाया जाता है आईएगा अब पूरा question पढ़ लेते हैं पहले पूरा question पढ़ लेते हैं लिगनाइट निकरिष्ट कोटी का कोईला है जिसमें कार्बन की मातरा 35 से 40% है कितनी है 35 से 40% ठीक है 35 से 40% हमने 40 से 50 लिखा चलिए तो पहले ही बात तो सही दूसरी बात देखते हैं क्या कह रहा है भारत में जार्खन लिगनाइट का सरप्रमुख उत्पादक है तो अगर हम बात करें एंथरासाइट की तो एंथरासाइट कोईला जो की सबसे उत्तम प्रकार का होता है यह सबसे जान्द कहां पाए जाता है यह सबसे जान्द हमालय परवती छेतर में पाए जाता है यह हमालय पर पाए जाता है जम्मु कस्मी राज एक मातर है सराज्ज्ज जहां से एंतरसाइट प्रकार का कोईला मिलता है उसके बाद जो दूसरा है जो दूसरा है यानि बिटुमिन्स प्रकार का तो दच्छन भारत के राज्यों में ये अच्छे मात्रा में पर्याप्त मात्रा मिलता है उसके बाद जो लिगनाइट है लिगनाइट के भंडारण और पादन में सबसे आने जारखंड राज है तो A वाली बात भी सही और A वाली तो A और भी दौनों सही हैं लेकिन अब आप्शन कहा रहा है A और भी दौनों सही हैं और A का मतलब रीजन है और A का मतलब है उसका कारण बता जा रहा है कि सही बयाख्या करते देखेगा दौनों सही तो हैं लेकिन सही बयाख्या नहीं करते इसका मतलब ये नहीं है कि अगर 35 से 40 पाए जारा होगा तो जहरखंड राज में पाए जाएगा तो A और B दानों की दानों कत्थन सही है लेकिन A B की सही रूप से व्यक्षया नहीं कर पाता है तो इसका सही अन्सर हो जाएगा B A और B दानों सथ हैं और R A की सही व्यक्षया नहीं करता है ठिक ना, चलीगा उसके बाद अगले पिशन पर बढ़ते हैं पिर नमबर शाथ भारत की किर्सी से लिया है मैंने और भारत की किर्सी से है चावल के लिए अधिक जल की आवशक्ता होती है चावल की खेती के लिए चावल की बुआई जब की जाती है जब कौन सा रितू होती है आपको बताना वर्सा कालीन फसल है चावल वर्सा के समय में वो यी जाती है तो चावल के लिए अधिक जल की आवशक्ता हुथी कह रहा है तो यह बात तो शही हो गई दूसरा कह रहा है चावल उश्रकडबनी च्छेतर में हो गाए जाते हैं देखेगा अगर हम च्छेतरों की बात करते हैं तो यह हमारी रही प्रिथिवी और इस प्रिथिवी पर अगर बात की जाए तो करक रेखा यहां पर एक रेखा है कौन सी करक और दूसरी यहां पर एक रेखा है प्रिथिवी पर जिसका नाम है मकर तो एक करक रेखा दूसरी मकर रेखा तो करक और मकर रेखा के जो बीच का छ होती है और वर्षा दिखोने के कारण ही यहां पर किसकी खेती की जाएगी चाबन लेकिन करके रेखा कि उपर वाला क्षेतर की बात कर रहें तो यह क्षेतर माना जाता है अप्ष्ल कडबंद या इसी को सीटोशन कडबंद खहते हैं क्या कहते हैं उपोश्न कडवंद या इसी को सीटोश्न कडवंद कहते हैं और उपोश्न और सीटोश्न कडवंद जो है वह गेहुं के लिए अजिक मातरा में जाना जाता है तो चावल की अगर बात करें तो चावल एक उशनकडबंदी फसल है ऐसी स्थानों पर बोई जाएगी जहाँ पर जलकी आवशकता होती है वर्सा की मातरा अधिक होती है तो वर्सा की मातर इसलिए अधिक होती है या ऐसे स्थानों पर हम इसलिए बोते हैं से ताकि आधिक मातरा में वहाँ पर वर्सा की प्राप्ति हो सके तो चावल के लिए जलहकी आवशकता होती है बीबात सही है और ओशनल खडबंदीर छ क्षेतरों inquain कि उगाय जाएगा के मत्रा अधिक होती है तो कथन और कारण दौनों सही और एक दूसरे के सही Counter से व्याख्या करते हैं ठीक ना चलिए तो इसका जो सही आंसर है वो यह हो जाएगा काथन एवं कारण दौनों सही है लेकिन सही व्याख्या करते हैं एवाली बात इसमें क्या हो जाएगी एवाली बात इसकी सही हो जाएगी तो इसका एवाली बात इसकी सही हो जाएगी तो anthracite cola भारत में कहां से प्राप्त होता है तो भारत में anthracite cola जो है वो हिमालय परवती छितर से प्राप्त होता है हिमालय से और जब हिमालय का निर्माण हुआ याद करिएगा हिमालय की उत्पत्ती मैंने public class पढ़ा ये हिमालय ठीक ना और जब हिमाले की उत्पत्ती होई तो 33 सागर था भारती प्लेट और यूरेशियन प्लेट नीचे कौन सी प्लेट है तो नीचे भारती प्लेट है और भारती प्लेट के बाद उपर कौन सी प्लेट है तो उपर यूरेशियन प्लेट है और भारती और यूरेशियन प तो सबसे धिए प्रकार पुरा को यहां से प्राप्त होता है वो ह BRANDON हिमालय परवतिय छित्र से प्राप्त होता है कहां से प्राप्त होता है हिमालय परवतिय छित्र से इसकी प्राप्ति की जाती है ठीक ना चलेगा अंगला पिशन देखिएगा पिशनमबर 9 निमलेकित मैंसे कौन सा जोड़ा सही है आपको छित्र मिलाने है एक साइड तेल सोध सालाओं की, तो वर्तमान समय में भारत में 24 तेल सोधन साला हैं, 24 तेल सोधन साला हैं, ठीक ना, जिनको हम इंगलिस में तेल रिफाइनारी कहते हैं, इनकी संक्या 24 हो गई, 24 मैं से 9, सारी, 19, 3 और 2, आप जोड लीजेगा हैं, 24 हो रहे हैं, 19 जो हैं, वो सारजनिक छेतर की है ठीक ना, तीन जो हैं, वो प्राइवेट हैं, तीन को जो हैं, वो प्राइवेट हैं, और दो तेल रिफाइनारी हैं, वो शैयुक्त छेतर की हैं, कहां की हैं, शैयुक्त छेतर की हैं, इस परकार से तेल रिफाइनारी भारत में कितनी हैं, 24 हैं, 19 सार्विनिक छेतर की, पब चलिएगा, अब कई बारे प्राइवेट पूछता है, तो प्राइवेट में आपको या रखना है, दो तेल रिफाइनरी तो रिलाइंस की हैं, जो की जामनगर में है, कापर है, जामनगर में है, और एक SR गुरूप की है, जो की बादिनर में है, बादिनर भी गुजरात में ही ठीकना चलिएगा अब पिष्ण की ओर बढ़ते हैं कहरा एक साइड छेतर का नाम दिया गया है यानि राज्य का नाम और एक साइड तेल सोधन साला तो हमें तो लगता है यही गलत हो गया ठीकना आंगे और भी देख लेते हैं विशाका पत्तनम तो नाम तो सुने होंगे पह कहा था कोईना का भूकंब कोईना कहां पर महराष्ट में तो भाई यह वी वास्ता ही होगी गुजरात क्यारा मतुरा तेल सोधन साला तो मतुरा तेल सोधन साला कहां पर मतुरा तो मतुरा तो भाई यह उत्तर प्रदेश में है तो यह वाला गलत हो गया और अगर बात कीज आब माहर नीचे बाला गुजरात तो अगर बराओनी पूछा जाएगा तो बराओनी भिहार में है और मत्वरा-तेल-सोधन-साला के बारे में बतानें कि मुझे कोई अवश्रक्ता नहीं है मत्वरा-तेल-सोधन-साला कहां पर है उत्तर प्रदेश में मत्रा सहर में, ठीक न? तो इसमें दो आंसर गलत है, ठीक न? चलीएगा पिश नम्मर 10, सूची है और सूची को मिलाना है, ठीक न? चलीए अभी अभी बताए हम आपको बरौनी कहां पर है? बरौनी बिहार में है तो डी का पहला मिला दीजे, ठीक न? चलिएगा उसके बाद नुमाली गड़ ताती पाका कोयली अगर कोयली की बात करें तो यह आपकी गुजरात में है कोयली आपकी कहां पर है तो कोयली आपकी क्या है वो गुजरात में है नुमाली गड़, अगर नुमाली गड़ की बात करते हैं तो नुमाली गड़ आपकी असम में है बची ताती पाका, तो ताती पाका आपकी आन्रप्रदेश में है तो A का चौथा, A का चौथा यानि ये बाला होना चाहिए, ये ही मिलना है B का तीशरा, तातिपा का अंद प्रदेशन B का तीशरा हो गया C का दूसरा, C का दूसरा A भी हो गया और D का पहला, D का पहला A भी तो option D इसका सही हो जाएगा सारे के सारे तेल सोधन साला कौन सी कहां पर है सारी की सारी चीज़ें आपको क्लास में अच्छे से समझाई गई है और भखू भी आप आंसर दे पा रहे होंगे इस कुछ सहरों के नाम है जिने समझा नहीं कि मुझे कोई अवश्रक्तर नहीं कि कौन से सहर कहां पर है यसे ही आपको याद करने होंगे और अगर बात करें गुवाहटी का नाम पूचे लेता है आपको कमेंट बॉक्स में जाके बताना है उसके बाद कुछन पूचे लेगा भटेंडा में भी है भटेंडा कहां पर है तो एक कुछ छेतर हैं जहांपर तेल सुदन साला है जिनको आपको याद रखना होगा चलिएगा पृष्ण मर्दस के आँगे बढ़ते हैं भारत में अधिकांस प्राकृतिक गैस उत्पानन निर्मे से कहां पर होता देखेगा अगर हम बात करते हैं प्राकृतिक गैस अगर बात की जाए प्राकृतिक गैस तो प्राकृतिक गैस जो है वो प्राकृतिक तेल के साथ पाई जाती है प्राकृतिक गैस किसके साथ पाई जाती है प्राकृतिक तेल के साथ पाई जाती है और ये दोनों के दोनों हाड्रोकारवन के मिश्रण होते हैं जिसमें हाडोजन और कारवन का समुनपात पाय जाता है 9 अनपात के एक यानि 90 और 10 पृतिसत की मातरा में पाय जाती है तो जहां से भी प्राकृतिक तेल की अधिक मातरा में प्राप्ति होगी वहीं से किसकी प्राप्ति होगी अधिक मात्रा में प्राकृतिक गैस की प्राप्ति होती है पुझरा भारत में अधिकांस प्राकृतिक गैस उत्पादन निर्मे से कहां से होता है तो हमने कहा कि जहाँ से प्राकृतिक तेल मिलेगा वहीं प्राकृतिक गैस सदिक मातरा मिलेगी तो वर्तमां समय में मुंबगई तट से या मुंबई सहर से लगबग 176 km दूर मुंबई सहर से कहां से मुंबई शहर ए रहा यहां से लगबग 176 km दूर एक जगए है जिसका नाम है दूर मुंबई हाई और 1976 में यहां से खनिश तेल का परियात्मात्रा में सोधन किया जा रहा है निकाला जा रहा है और सोधन भी किया जा रहा है सबसे जानदा भारत को यहीं से वर्तमान में प्राकृतिक तेल की प्राप्ति होती है तो सही आंसर हो जाएगा मुंबई हाई तो मुंबई हाई जो तेल सोधन छेतर है 1976 में इसकी खोज की गई थी और मुंबई सहर से लगबग 276 किलो मीटर या दूर है समुद्र सागर या समराट सागर नामक आपका एक विमान था जिसके द्वारा इस तेल छेतर की खोज की गई थी ठीक ना तो आपको याद रखना है कि कब इससे उत्पादन हो रहा था या कब इसकी खोज की गई थी 1976 में और ये मुंबई तट से कितने किलो मीटर है 176 ठीक ना चलिएगा अंगला कुशन दिखते हैं तो इसका सही आंसर हो जाएगा मुंबई हाई सही आंसर क्या हो जाएगा मुंबई हाई हो जाएगा इसका सही आंसर पिश नमबर 11 आपकी स्क्रीन पर निमलिकित मैंसे कौन सा राज भारत में मैगनीज का सरवादिक उत्पादन करता है तो मैगनीज की अगर बात करते हैं तो मैगनीज जो है वो एक धात्विक खनिज के अंतरगत आता है खनेज है धात्विक धात्विक खनेज और याद रखेगा धात्विक खनेजों के उत्पादन धात्विक खनेजों के उत्पादन और भंडारण में भारत का जो राज्य सब से आगी है उस राजिका नामे ओडी सा चाहे मैगनीज हो आपका चाहे टिन हो आपका ठिकना चाहे इन सब में सब से आंगी जो इस्थान रखता है वो कौन सा रखता है आपका उडिसा राज उडिसा जिसको हम बोलते हैं तो इसका सही आंसर हो गया उडिसा सही आंसर इसका क्या हो जाएगा उडिसा चलिए पिश नमर 12 के बाद पिश नमर 13 कौन सा धातू खनिज नहीं है तो में धातू की मात्रा पाई जाती है हेमेटाइड क्या है तो हेमेटाइड लोहा चार प्रकार का होता है उसी में से लोहे का एक प्रकार है बॉकसाइड जो है वो ऐलमुनियम का ऑक्साइड होता है लिमोनाइड लिमोनाइड भी लोहे का एक ऑक्साइड है लोहे का एक प्रकार तो हेमेटाइड, बॉकसाइड और लिमोनाइड, यह तो तीनों के तीन लोहा और एलमूनियम के खन ऐस्क हो गए, या उनके प्रकार हो गए, बचता है जिपसम, और बखू भी जानते होंगे, कि जिपसम से क्या बनाई जाती है, जिपसम से सीमेंट बनाई जाती है, और सीमे में सामिल करते हैं इसको तो इसको हम सामिल कर लेते हैं आदावक खनिश के इंतरागड ठीक ना तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका जिप्सम ठीक चलिए पिश्नमर 13 के बाद पिश्नमर 14 पर ऑठ कै चलिए यहांप यह मातपूर्ण खनिच के केंद्र है और इनके सामने कौम सा खनिच यहां से निकाला जाता है यह लिखा हुआ है यहां पर ठिक ना चलिए तो एक-एक से आपको इनके आंसर बताने हमें एक-एक से आपको इनके आंसर बताने चलिए तो अगर हम माकूम की बात करें तो माकू माकुम उपरी एसम के छित्र में एक जगह है जहां पर भारत का पहला तेल का कुगा खुद अगया था तो माकुम का संबंद किसे हो गया तो माकुम का संबंद तेल से हो गया यानि कोईला से हो गया सरी किसे पेटरॉल से हो गया तो एका दूसरा एका दूसरा यानि ये वाला ठीक ना चलिएगा उसके बाद डली राजहारा तो डली राजहारा जो है वो एक प्लेस है जहां से लोह एसकी की परियात मत्रा में प्राप्ति होती है तो डली राजहारा से लोह एसकी की प्राप्ति हो जाती है उसके बाद अगर बात करते हैं कोरापुट तो कोरापुट बी का पहला तो ये वाला option आपका सही हो गया आने डी का तीसरा चितरदुर किस के लिए जाना जाता है मैंगनीज के लिए जाना जाता है 36 गड़ मैं ठीक ना चलिए तो इस प्रकार से आपको जब भी सारणी वाले आ जाएंगे और ये नाम थोड़े भड़काऊ रहते हैं नाम थोड़े भड़काऊ रहते हैं लेकिन option अगर आप अच्छी से देखेंगे तो आपको जल्दी से answer मिल जाते हैं तो पहले आपको क्या करना है पहले आपको option ही देखना हुगा चले पिश्ण नमबर 15 फिर से उसी प्रकार का पिश्ण है आपको इस्थान दिया गया हो मिलाना है बादाम पहाड डली राज हारा कुद्रे मोख नुवा मुंडी एक साइड लोह उत्पादक छेतर हैं और एक साइड उनसे संबंदेत राज हैं और आपको मिलाना है चले तो एक-एक से मिला लेते हैं हम चले एक-एक से मिलाते हैं तो अगर बादाम पहाड की बात की जाए कि बादाम पहाड कहाँ पर है जारकंड उरिसा च्छतिसगर करनाटक डली राजहारा देखेगा डली राजहारा की सायद बात उपर भी हुई थी तो कई बार इस प्रकार से आपको कुश्चन आ जाएगा जैसे इस बार PCS की तुर्कमेनिस्तान किर्गिस्तान कैन ठीक न तो इस परिकार से उवह पर पांच देश हैं और उनके सामने उनकी राध़ानियां लिखी हुई थी और एक अंगला कुश्चन धा जिसमें एक मंद एशिया की देश की राध़ानी लिखी हुई थी तो कई बार ऐसा हो जाता है कि एक जामनर क्या करता है कि एक पिश्ण तो देता है लेकिन दूसरे पिश्ण में हो सकता है कि किसी कारण बस वो ऐसा कोई पिश्ण दे देता है कि हो सकता है उसी में उसका आंसर हो तो निगाहें हमें सब बाज की तरह रखेगा और पकड़ते रखेगा देखेगा मैंने दूसरा बाला कुश्चन कराने के पहले ही बोल दिया कि देखेगा यहाँ पर आभी मिल गया था डली राजहारा में मिले था और डली राजहारा जो था वो किसके लिए था अभी अभी आपको बताए हैं ठीक ना तो देख लीजिगा बी यहाँ से तुरंथ हमें पता चल गया अगर वहाँ पता न चलता तो यहाँ पर कि डली राजहारा किससे संबन्द च्छित रहा है लोईस किसे चलिएगा एक-एक से आप मिलाते हैं तो पहले हमने कहा जो आपको सबसे जानदा पसंद हो या जो आपको पहले आता हो ओ मिला ले जैसे कुद्रे मुख तो कुद्रे मुख का संबन्द करनाटक से है कुद्रे मुख करनाटक में एक परवत है जहां से लोहा की प्राप्ती होती है तो C का चौथा तो C का चौथा तो तो ये वाला आंसर होगा या ये वाला आंसर होगा ठीक ना अब इन दोनों वालियों में C का देखीगा C का दूसरा होना चाहिए यानि A का दूसरा होना चाहिए A का दूसरा तो A बादाम पहाड कहां पर हो गया तो बादाम पहाड आपका कहां हो जाएगा A का दूसरा यानि बादाम पहाड आपका पोड़ी सा में हो जाएगा उसके बाद बचिता है आपका नोवा मुंडी तो नोवा मुंडी की अगर बात करते हैं नोवा मुंडी की बात करते हैं तो नोवा मुंडी आपका कहा है जारखंड में है तो D का D का कौन सा हो गया है? D का पहला तो D का पहला तो ये वाला आंसर इसका सही हो जाए ठीक ना? ये वाला आंसर मतलब थोटिकली बहुत है ठीक ना, concept नहीं यहाँ पर यहाँ पर रदकान सीज़ें आपको याद होनी चाहिए तब भी प्रिष्ण बन पाएंगे ठीक ना, चलिए चलिए अंगला question है आपके सामने कुछ महात्रपूर्ण छेतर दिये गए हैं और उनसे सम्मंदित आपको सहर दिया गया है आपको ढूनना है, ठीक ना, जिपसम तामा, रॉक फॉस्पेड सीसा इवम जस्ता चलिए, एक-एक से मिलाते हैं अगर हम सीसा और जस्ता की बात कर रहे हैं जावर की खान बड़ी फेमस है सीसा और जस्ता के लिए साती साथ चित्तोर गर्म है रामपूर अगूचा किस के लिए जाना जाता है यानि डी का उप्सन 2 हो जाएगा तो अगर आप इस प्रकार से मिलाएंगे तो डी का उप्सन 2 हो गया तो हमें सारे अंसर पत चल गए एक अचो था लेकिन हम बहसी मिला देते हैं जिपसम जिपसम जो है वो जामसर से प्राप्त होता है उसके बाद तावा की अगर बात करते हैं तो प्राचीन काल से तावा की प्राप्ती हो रही है तो आपको यार रखना है तावा का सम्बन खोदर रही है वहाँ पर एक स्थान उससे है तो रॉक फॉस्पेट का सम्बन जामर कोटराथ से हो जाएगा तो इसका अंसर C सही हो जाएगा तो आप्सन C सही हो जाएगा चलिए अंगला देखेगा देखेगा अभी अभी मैंने नाम लिया खेतरली की खान किसके लिए जानी जाती है तो खेतरली की खान प्राचीन काल से ही तावा के लिए जानी जाती है ठीक ना उसके बाद जरिया जरिया जारखंड में है और जरिया का छेतर कोईला के लिए जाना जाता है और शिंग भूम या शिंग भूमी जिला लोहे के लिए जाना जाता है तो एका दूसरा खेत्रडी एका यानि अच्छा ही उल्टा दिया है दो का ए इस परकार से दो का ए हो गया ठीक ना? यानि एका दो उसके बाद सी का बी सी का बी हो गया ठीक ना? और A का C, A का C हो गया, A हो गया, ठीक ना, इस प्रकार से आंसर हो जाएंगे, सारे के सारे प्रिष्ण हैं, लोग सेवा आयोग के द्वारा बिभने वर्सों में आयूत की गई परिक्षाओं के हैं, ठीक ना, चलिए, कुश्चन नम्मर 18, केरल का जो समुद्री तठ है, और के केरल के अगर समुद्री तठ की बात करें, तो केरल का जो समुद्री तठ है, केरल के समुद्री तठ को एक नाम दे दिया जाता है, और केरल के समुद्री तठ को एक नाम दिया जाता है, मालावार तठ, क्या नाम दिया जाता है, मालावार तठ, कहरा केरल के समुद्री तठ पर कौन सा परमाणु खनिज पाया जाता है बेरेलियम, इुरेनियम, थोरेनियम, मोनोजाइट तो मोनोजाइट एक खनिज होता है परमाणु एक खनिज होता है जो कि मोनोजाइट रेत से ही प्राप्त होता है और केरल में इसका सबसे जादा उत्पादन किया जाता है monogyte का ठीक ना? ठीक नो? पिश्नांमर 18 के बाद पिश्नांमर 19 Quesn Repated है भारत में monogyte पाया जाता है अब ये अभी बताये हैं कि भारत में सबसे जदा monogyte जो है, वो कहाँ पाया जाता कहां पाय जाता है केरल के मालावार तट पर ठीक ना केरल के मालावार तट पर पाय जाता है 19 के बाद आते हैं पिश नंबर 20 जादू गोड़ा जादू गोड़ा प्रशिद है जादू गोड़ा एक इस्थान है जारखंड का और यह जादू गोड़ा जो है किस के लिए जाना जाता है तो जादू गोड़ा जो है वो इूरेनियम के लिए जाना जाता है तो इूरेनियम के लिए जाता है यह आपको हमके लिए चलिए तो यहां तक तो हमने आर्थिक भूगोल से संबंदित प्रिष्ण कराए अब आर्थिक भूगोल से हटके 10 महत्पून और प्रिष्ण है कह रहा है भ्रंस घाटि में परवायत होने वाली नदी कौन सी है तो भ्रंस घाटि को ही रिप्ट बैली कहते हैं दो ब्लॉक परबत हैं माली जगाई A ब्लॉक परबत है बी ब्लॉक परबत है और इनका जो निचला छितर होता है इसी निचले छितर को हम रिप्ट बैली के नाम से जानते हैं किस नाम से जानते हैं इसी निचले स्थान को हम रिप्ट बैली के नाम से जानते हैं भारत में रिप्ट बैली में प्रवायत होने वाली नदियां कौन-कौन सी हैं PCS प्रलिम सुद्वायर उन्नीस के परिच्छा में पूछा गया कुश्चन है और याद रखना है भारत में रिप्ट घाटी में तीन नदियां प्रवायत होती है एक का नाम नर्मिदा है दूसरे का नाम तापती है और तीसरे का नाम दामोदर तो नर्मिदा तापती दामोदर भरंस घाटी या रिप्ट घाटी में प्रवायत होती है विस्ट की सबसे बड़ी रिप्ट घाटी की बात करते हैं अगर हम तो विस्ट की जो सबसे बड़ी रि तो पारदी बंदरगाय की बात कर रहे हैं तो महानदी 36 गन और उडीसा के चित्र से बैती है और बंगाल की खारी में अपना डेल्टा बनाती है और इसी के डेल्टा में एक सहरे रिस्तित है जिसका नाम है पारादुआप और पारादुआप बंदरगाय है भारत का दूसरा सबसे गैरा बंदरगाय। इस पारदूी बंदरगाय से जापान को हम क्या करते हैं जापान को हम लोहे का यहां से निर्यात करते हैं पारदूी बंदरगाय से कई वार कुशन पूछा जाता है पारदूी बंदरगाय का उपयोग क्या है तो जापान के लिए हम यहां से लोहे का निर्यात करते हैं ठीक न चले तो पारदी बंदरगाय किस नदी के मोहने में बसा हुआ है तो महा नदी के मोहने में ये बसा हुआ बंदरगाय है भारत का दूसरा सबसे गहरा बंदरगाय और सबसे गहरा पूचता तो विसा का पत्तनम है और तमान समय में भारत का सबसे गहरा बंदरगाय ठीक है चलिए आप लोग देखिएगा आप लोग के लिए आप लोग की सफलता को सुनेश्चित करने के लिए मेरा तवियर सही नहीं है आज एकदम से फीवर है अंदर से और जुखाम भी है तब भी मैं भरपूर कोसिस कर रहा हूं कि अपनी बातें आपको इमांदारी से आपके सम्मुकरत सकों और आपको उनसे लाप पहुंच सके आज की पार्ट मैं अस्वस्थ हूं थोड़ा सा इसलिए हो सकता है कि आपको ऐसा लगी कि सर जल्दी जा रहा है लेकिन मैं जल्दी नहीं पढ़ा रहा हूं आराम आराम से आपको एक एक चीज समझा रहा हूं जहाँ पर भी समझाने की आवशक्ता है सपोर्ट कीजिएगा जितना देखेंगा मैं पहले भी काहा है जितना आप टीचर को जितना जान्दा सपोर्ट करेंगे उतना जान्दा टीचर आपके लिए कार करेगा मैं तो ये कह लिजीगा, मैं तो आप ही लोगं के लिए हूँ, जो लोग पहले भी पढ़े हैं, यहाँ पर टार्वित आलोग में, तो मुझानते होंगे कि कितनी महनत की गई आप लोगं के लिए, चाहे हम टीटी का बैचो या कोई भी बैचो, जिसकी भी परिक्चा होगी, उसके लिए हम लोग भरकस महनत करते हैं, और ऐही कारण है कि आप लोग हमारे उपर विश्वार्श करते हैं, चलिए, तो अगला है, बिरम्पुत्रा या बिरम्पुत harbor नदी भारत में किस दर्रे से प्रवेश करती है, आगर हम बिरम्पुत harbor की बात करते हैं, तो पर एक दर्रा है और यहां पर जो दर्रा है इस दर्रे का नाम इन्डवा परववत के परवड कुछा जाता करती है यह आंग्याब दर्य से वोते हुए और सबसे पहले भारत के जिस राज्य में आती है उस राज का नाम क्या है उस राज का नाम एरोणाचल परदेश के नाम इपा आज पृदेश के लोग इस नदी को धिहांग नदी के नाम से जानते हैं आरोणांचल प्रदेश का जो छेत्र है वो पहाडी छेत्र है और जब पहाडी छेत्र से यह नदी नीचे गिरती है तो वी आकार की घाटी का निर्माण कर देती है और वी आकार की घाटी को किस नाम से जानते हैं तो वी आकार की घाटी को एक नाम दे दिया जाता है और वी क्या नाम है दिहांग और भारत का जो सबसे गहरा गार्ज वो सिंदु गार्ज जो सिंदु नदी बनाती है ठीक ना तो याद रखना है बरंपुत नदी भारत में किस दर्री से प्रवेश करती है किस दर्री से यांग्याब दर्रा दीफु दर्रा भी अरोनाचल प्रदेश मे नहीं है यह आपका होंबर का आपको comment box में मुझे बताना है कि नाथूला दर्रा भारत के किस राजी में है ठीक ना चले पांक्साड दर्रा पांक साल दर्रा जो आपका वह अरुदा चल प्रदेश में ही चले पिश नंबर 24 पिश नंबर 24 आपकी स्क्रेंपर है और पिश मैंसे कौन सी भेने नर्मिदा गोदावरी किष्णा बै गई तो अगर हम भारत का मांचित्र प्राइदीपी भारत के नदियां हैं अगर मांचित्र बना हुँ मैं तो मांचित्र में मैं आपको यह दिखाने की कोशिस करूँगा यहां पर एक नदी ऐसे प्रवायत हो रही है और यहां पर जो नदी प्रवायत हो रही है इस नदी का अगर हम बात करें कि पूर्व दिशा की ओर आ रही है और पूर्व दिशा में यहां पर एक खाड़ी है और यहाँ पर झो खाड़ी इस खाड़ी का नाम है बंगाल की खाड़ी और पश्चिननिसा में यहाँ पर एक सागर है नरमिना गोधवरी को बतारे होंगा गोधवरी को इसलिए क्योंगि गोधवरी दच्छन वारत की सबसे लंबी नदे नहीं बावू, वो सही नहीं होगा, सही होगा नर्मदा, ठीक ना, नर्मदा नदी जो है, वो क्या है, कि इनमें भेन है, क्योंकि ये पूर्व से पश्चम की और बहती है, जबकि ये सवी नदियां कहां से कहां की और बह रही हैं, पश्चम से पूरव की और प्रवायत हो रह किया रहा है सिक्क्यम से गुजनने वाला अचप्ञांस नमलेखित मैंसे किस एक से होकर गुजडता है अगर हम अचप्ञांस की बात करते हैं तो इस पृत्थवी पर ये पृत्थवी जो हमारी है इस पृतिवी पर जो भी छहतेजरेखाई खीचे जाती है बना लेता हूँ नोट पर एक भारत का डाइग्राम बना लेता हूँ चलिए देखिएगा मैंने एक ओरल भारत का मांचितर बना लिया कह रहा है सिक्किम सिक्किम कहां पर है यह सिक्किम तो सिक्किम से जो अच्छांस गुजरेगा वो कह रहा है बताएए किस राजिस से होकर गुजरेगा चलिए तो सिक्किम से अगर होकर गुजरेगा तो यहां पर कोई राज होना चाहिए अब option के आधार पर answer देगे जिए राजिस्थान, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, जम्मु कसमीर चलिए तो राजिस्थान, पंजाब देखिएगा, अगर हम बात करें तो यहाँ पर राजिस्थान है यहाँ पर जम्मु कसमीर है और कौनसा है राजिस्थान और यहां पर कौन सा है यहां पर पंजाब है और एक है हिमाचल प्रदेश तो अगर हम हिमाचल प्रदेश को मनाएं तो हिमाचल प्रदेश आपका यहां पर है तो हिमाचल प्रदेश तो वह यह हो नहीं सकता जमुकस्वीर भी नहीं हो सकता और आपका पंजाब भी नहीं हो स आपको पढ़ना जरूरी है, वो देखिएगा कोई भी परिक्षा का दारत सीमित नहीं होता है, ठीक ना, एक्जामनार कहीं से भी प्रिष्ण पूँछ सकता है, जैसे इस वार की अगर परिक्षा की बात करें, तो PCS की परिक्षा में अच्छे खाजी प्रिष्ण पूँछे इथियास में और भुगोल में अदकास प्रिष्ण प्रिष्ण के लेवल के पूछे गए थे, ठीक ना, अब मत पढ़िएगा कि सर ये तो आईएस में आने वाला ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक ना, ऐसा कुछ नहीं होता है, अभी कुछ समय पहले जनवरी में उतर प्रदे तो अच्छांस रेखाओं के द्वारा तापमान की गड़ना करते हैं, मैंने कह दिया कि अच्छांस रेखाओं के द्वारा तापमान की गड़ना करते हैं, एक राजिस्थान का सहर कह दिया उसने जैसलमेर और एक यहां पर सिक्क्यम या पश्यमंगाल में एक सहर कह दिया उसने दार्जलिंग कहता है दोनों तो एक ही अच्छांस पर हैं लेकिन दार्जलिंग का टेंपरेचर बहुत कम रहता है यहां पर ठंडी रहती है और जब कि यही जैसा अलमेरिका टेंपरेचर बहुत अदेख रहता है आप तो कह रहें कि दोनों एक ही अच्छांस पर है और अच्छांस रेखाओं के द्वारा अम तापमान गयाद करते हैं तो भाईया यहां पर तापमान भी एक समान होना चाहिए तो उसका भी एक अंसर है उसका अंसर ए है कि तापमान को प्रभावित करने वाला एकमातर कारा का च्छांस नहीं है तापमान अच्छांस के अलावा और कई सारे फेक्टर हैं जो तापमान को प्रभावित कर सकते हैं जैसे कि उचाई जैसे जैसे उचाई बढ़ती जाएगी जैसे जैसी हाइट बढ़ती जाएगी बैसे बैसे तापमान में कमी आएगी दार्जिलिंग की पहाडी है और पहाडीयों पर उचाई अदिक होगी जबकि जैसलमेर मैदान रेगिस्थान में है, मैदानी छेत्र में है और मैदानी छेत्र के उचाई कम होती है, तो जैसे जैसे पहाड़ी उन पर चड़ते जाएंगे, बैसे बैसे तापमान में कमी आती जाएगी, ठीक न, इस परकार से भी प्रिश्ण उसने पूछा है, चलि इस परकार से भी कुछण पूछ लिए गए, लोग से वायोग में, और जब इस परकार से कुछण पूछा जाता है, तो जारकंड जरूर दे देता है वो, जारकंड की राधानी राची, एक ऐसा सहर है, जो करके रेखा पर पूर्ण रूप से स्तित है, कौन से सहर है? इस सह नांगपूर आप यहांग जोत्पूर ग़ें राजिस्थान लाजिस्थान है टो इसका सही आंशर जोत्पूर है राजिस्थान इन चारों सहरों में से राजिस्थान सहर ऐसा सहर है जहां पर करकरेखा की जो करकरेखा से दूर इब हो है बहुत कम है ठीक ना चली पिश नमबर 26 के बाद पिश नमबर 27 यहां देखिएगा मैंने एक दिन आपको पब्लिक वीडियो में सुपर टेट के वीडियो में मैंने आप देखिएगा हमारे संस्थान में कई सारे बैच चल लाए है आप कोई स्क्रोलिंग में नमबर मिल गए होंगे सुपर टेट का बैच चलाए जा रहा है उसके साथ साथ खंड सिक्षादिकारी का बैच चलाए जा रहा है PCS की दौनों परिक्षाओं के लिए अलग-अलग बैच है जो लोग PCS प्रिलिम्स जिनको लगता है मेरा प्रिलिम्स हो जाएगा मैं फिर मैंस की तयारी करूँगा उनके लिए भी बैच चला है और जिनको लगता है नहीं सर मुझे अपनी उपर confidence है मैं प्रारम्विक परिक्षा के साथ सद मुख परिक्षा में भी फाइट करूँगा उनके लिए PCS प्रिकम्मेंस बैच है इसको रॉलिंग में नमबर चल रहे हैं आप वहां से नमबर ले लीजिगा इनको अरी ले सकते हैं अब देखीगा question है यहां से समय की गढ़ना करनी है कहरा है यदि भारती ये मानक समय के अनुसार पूर्वाहन के 10 बजे हैं तो 90 डिग्री पूर्वी देशांतर पर सिलांग का इस्तानी समय क्या होगा चलिएगा इस प्रकार के पृष्ण को समझने के लिए हम लोग करते क्या हैं आपको एक बात याद रखनी है जब भी इस प्रकार का पृष्ण आ जाए आप ऐसा सा एक मा लिजेगा यह आपका विश्व का मान्चित्र है और यहां से एक रेखा गुजार दीजेगा यहां से एक रेखा गुजार दीजेगा इस रेखा का मान है जीरो डिगरी देशांतर और लंडन के ग्रीन बिच सहर से होकर गुजरती है इस रेखा के आगे वाला जो है वो पूर्वी गोलार्द है और जो भी देश पूर्वी गोलार्द में होंगे उनका समय 100% लंदन के समय से आँगे होगा और जो देश इस ग्रीन भी सहर यानि जीरो डिग्री दिसांतर के पीछे यानि पश्चिम में होगे उनका समय निश्चित रूप से लंदन के समय से पीछे होगा ऐसे इसलिए है क्योंकि सोर्योदय की गटना पूरब दिसा से गटती है इसलिए पूरब में सूर की करणा पहले पढ़ेंगे इसलिए दिन हो जाएगा और पश्चिम में सूर की करणा बाद में पढ़ेंगे इसलिए यहां पर रात हो जाती है ठीक ना चलिए अब आपको इतना याद रखना है प्रतेक देश की एक मानक रेखा होती है यदि मानक रेखा में इस्ट लिखा है तो मतलब पूरम में हो निश्चत रूप से यहां का समय आंगे होगा और यदि किसी मानक रेखा में डबलू लिखा है डबलू मतलब वेस्ट तो ये निश्चित है कि यहां का समय लंदन के समय से पीछे होगा चलिए अब एक बार कुश्चन पढ़ लेते हैं हम लोग एक बार हम लोग कुश्चन पढ़ लेते हैं कुश्चन क्या कह रहा है कुश्चन कह रहा है यदि भारती मानक समय और भारती मानक समय यानि 60 डिगरी पर 10 बजे है तो 90 डिगरी पूर्वी देशांतर पर सिलाग का इस्तानी समय क्या होगा चलिए ठीक है कह रहा है भारती मानक समाय यानि भारत की मानक रेखा की बात कर रहा है और भारत की मानक रेखा पर कह रहा है कि 10 बज रहे हैं कितना बज रहे हैं 10 10 एम सुभाई के 10 बज रहे हैं पूरवाहन के ठीक ना अब कह रहा है कि भारत की हम जानते हैं कि भारत की मानक रेखा कितनी है अब परत्यक चुरूप से ये कहना चाहता है कि 85 डिगरी इस्ट रेखा पर सुभाई के 10 बज़ रहे हैं तो बताएगा 90 डिगरी इस्ट रेखा पर समय क्या होगा कौन सी रेखा पर 90 डिग्री चली भईया ये बताएं कि अगर मैं कहूं आपसे कि ये 0 डिग्री है 0 डिग्री से 82 है साड़े 82 तो साड़े 82 की आँगे कही ना कही पर क्या होगा साड़े 82 की आँगे कही ना कही पर 90 डिग्री इस्ट होगा कितना होगा 90 डिग्री इस्ट होगा और जब यहां पर 90 डिग्री इस्ट होगा तो हम यहां का समय निकाल लेते हैं तो जब भी अगर इस प्रकार के प्र 82 को आपको माइनस कर देना है तो अगर 90 में से 82 आप माइनस करेंगे तो कितना बचेगा भी या तो ये बचेगा आपके पास 67 कितना बचके आएगा ये आएगा 67 हमने आपको पहले भी पढ़ा है कि एक डिगरी पृतिवी को गूमने में चार मिनिट का समय लगता है तो इसको कैंसल कर देंगे तो दो बार तो 15 दूनी कितना 15 दूनी 30 मिनिट मतलब भारत के समय में और जो 90 डिगरी रेखा है सिलांग की इन दौनों के समय में लगभग लगभग कितने का अंतर आएगा 30 मिनिट का अंतर आएगा अगर भारत में सुबह के 10 बच रहे हैं तो सिला सिलांग में कितना बज रहा होगा सिलांग में बज रहा होगा 10 बज कर 30 मिनट एक आपको याद रखना है कितना बज़रा होगा 10 बच कर 30 मिनट ठीक न चलेगा तो इसका यह आसर हो जाएगा 10 बच कर 30 मिनट इसका सही आसर ठीक न इस प्रकार से निकाले जाते हैं अंगला देखिएगा पिश नमबर 28 कह रहा है असर भूटान को इसपर्स करता है तो देखिएगा अगर हम बात करें भूटान की तो यह रहाब का भूटान और भूटान यहाँ पर सिक्किम को इसपर्स करता है अरुनाचल प्रदेश को इसपर्स करता है और साती साती यहाँ किसको इसपर्स करता है असम और यहाँ पर पश्चमंगाल को तो भही अब भूतान है अगर बात करें मयामार मयामार भारत का पडूशी है और यहाँ पर भारत के कुछ राज्य है और यहाँ पर जो देश है इसका नाम है मयामार तो यहाँ पर एक है जिसका नाम है अरोनाचल प्रदेश, यहाँ पर है नागलेंड, यहाँ पर है मनीपूर, मनीपूर, और मनीपूर के बाद यहाँ पर कौन सा है, तो यहाँ पर है मिजोरम, तो अरोनाचल प्रदेश, नागलेंड, मनीपूर, मिजोरम, यह भारत की चार र नंतराश्टी सीमा बांगलादेश के साथ लगती है और सबसे छोटी भारत के अंतराश्टी सीमा जो है वो अफगानिस्थान के साथ लगती है एक बाता पूरवुत्तर भारत के अगर हम बात करते हैं तो पूरवुत्तर भारत को यह रहा बैना दिया मैंने आपका पूरवुत्तर भारत ऐसा तो पूरवुत्तर भारत के अगर बात करें तो इसके अंतरगत यहाँ पर एक राज हो गया सिक्क्यम यहाँ पर एक राज हो गया मेगाल मिजव평रं के साथ साथ तिरपुरा ठीग न? तो कितने राज आते हैं? आतराज तो ए बात भी सही है मतलब चारो बाते सही है उपरयोग्ट कत्नों में से कौन से सही है तो बहि scholars चारों सही है देख लीजिएगा उपरयोग्त सभी ठीक ना चलिए पिश नम्मर 29 भारतिये उप महादीप मुलता एक विसाल भूखंड का भागी जिससे कहते थे मैं पढ़ा चुका हूँ क्या कहते थे जिसको गोर्णवाना लेंड कहते थे पहले किस नाम से जानते थे गोर्णवाना लेंड आर्या वर्त तो इसका एक नाम है भारत को पहले आर्या वर्त नाम से जानते थे ना कि भारत आर्या वर्त का भाग है तो इसका सही आंसर गोर्णवाना लेंड और आप यह यहां पर क्या करती है नर्मदा नदी यहां पर क्या करती है नर्मदा नदी जवलपुर में कई सारे जलपिरपातों का निर्माड करती है यह नम जो की एक सहर है पन्देशेरी का एक गोदबरी न दिखना रहे चपरा बिहार में गंगा न दिखना रहे और लाहौर जो है वो रावी न दिखना रहे तो देख लिजीगा जवलपुर नर्मदा यानि एका चौथा एका चौथा एका चौथा यानि एक दो तीन तीन मिल गए बी का तीसरा यानि ये वाला मिल गया तीन का पहला यानि सी का पहला सी का पहला ए मिल गया और ए मिल गया यानि ये वाला मिल गया और D का दूसरा, D का दूसरा या नहीं, तो ये वाला आंसर इसका सही हो जाएगा, ठिक ना, तो आज की सीरीज के ए मातपूर्ण प्रिश्म ने थे, ठिक न, एक मिनिट और हमारी बात सुन लीजेगा, नीचे स्क्रॉलिंग में नमबर चल रहे हैं, आपको किसी भी बैच में की तैयारी कर रहे हूँ, तार्गेट भी तो अलोग ऑनलाइन इंस्ट्यूट से जरूर जुड़िएगा, और निश्चेत रूप से यहां से आप सफल हो जाएंगे, ये हमारे बैचों में जूडने के लिए नमबर है, इनको आप देख लीजेगा, ठिक न, चले, thank you, next session में मिलते हैं, तब तक के लिए अपना क्या रखिएगा, अच्छी से पढ़ते रहे हैं, thank you